Hello and welcome to IJ-Academy. Students, we are discussing drainage system of India. और ड्रेनेज सिस्टम ऑफ india में हमने सक्सेसफुली कंप्लीट किया हिमालयन ड्रेनेज सिस्टम को। और अगर आपको याद होगा तो हिमालयन ड्रेनेज सिस्टम के अंदर मैंने आपको तीन रिवर सिस्टम्स पढ़ाए, river Indus, river Ganga, river Brahmaputra. इन तीन रिवर्स में जो इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज हैं हमने उसको डिस्कस किया। इसके साथ साथ अगर कोई पॉइंट यहाँ पे करंट अफेयर में हो हमने उसको डिस्कस किया, और इसके साथ साथ कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन है ना, जैसे इंडस रिवर ट्रीटी, उसको भी हमने यहाँ पे डिस्कस किया। अगर आपने ये तीन लेक्चर्स हमारे नहीं देखे हैं तो हमारा प्लेलिस्ट है by the name J K S S B geography, वहाँ से आप इन तीन लेक्चर्स को देख सकते हैं। तो आज का टॉपिक अगर आप देखेंगे, आज हम पेनिनसुलर ड्रेनेज सिस्टम को डिस्कस करेंगे। पेनिनसुलर ड्रेनेज का मतलब क्या है? पेनिनसुलर ड्रेनेज में जो जो रिवर्स हमें पढ़ने हैं, इसका मतलब ये है कि ऐसे रिवर्स पेनिनसुलर प्लेटू से ऑरिजिनेट होंगे। हिमालयन रिवर्स जो थे, अगर आपको याद होगा तो वो हिमालय से ऑरिजिनेट होते हैं, लेकिन पेनिनसुलर रिवर्स ऐसे रिवर्स होते हैं जो पेनिनसुलर प्लेटू से निकलते हैं, यानी कि जो which originate from the peninsular plateau. अगर आप इस पेनिनसुलर ड्रेनेज सिस्टम को देखेंगे तो इसको हम डिवाइड करते हैं दो पार्ट्स में। एक हमारे होते हैं वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स और दूसरे होते हैं east flowing rivers. Now see, if this is India, अब जो रिवर्स यहाँ पे अरबियन सी में ड्रेन करते हैं, ऐसे रिवर्स को हम कहते हैं वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स, और ऐसे रिवर्स जो यहाँ पे बे ऑफ बंगाल के अंदर ड्रेन करते हैं उन्हें हम कहते हैं east flowing rivers. West flowing river जो हमारे पास है तो दो रिवर्स इंपॉर्टेंट है, one is Narmada and another is Tapi. इसको ताप्ती भी कह-, कहते हैं, लेकिन तापी अब बहुत सारी बुक्स लिखते हैं तो तापी ही हम इसको कहेंगे। और ईस्ट फ्लोइंग रिवर जो हमारे पास है तो four important east flowing rivers है, महानदी, गोदावरी, कृष्णा एंड कावेरी। आज हम वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहली बात यह है कि अगर आप पहले west flowing rivers and east flowing rivers के बीच में डिफरेंस देखेंगे, वो ये है कि वेस्ट फ्लोइंग रिवर जो है ये ड्रेन होते हैं अरबियन सी में, और जो ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स है ये ड्रेन होते हैं बे ऑफ बंगाल में। पॉइंट नंबर टू, जो यहाँ पे वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स है ये एस्चुरीज बनाते हैं, और जो यहाँ पे ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स है they form delta. Now question arises, what is an estuary and what is an delta. देखिए, जब यहाँ पे रिवर आता है तो यहाँ से आप देखेंगे कि जब रिवर आता है तो ये अपने साथ फ्रेश वाटर लाता है। तो एस्चुरी क्या होता है? एस्चुरी एक ऐसा एरिया होता है जहाँ पे फ्रेश वाटर जो रिवर से आता है ये मीट करता है ओशन को, ऐसे एरिया को हम एस्चुरी कहते हैं। लेकिन डेल्टा क्या चीज़ है, यहाँ पे देखो, ये रिवर्स क्या करते हैं, ये अपने साथ कुछ डिपॉजिट्स लाते हैं। उन डिपॉजिट्स को ये क्या करते हैं, उन डिपॉजिट्स को यहाँ पे अगर आप देखेंगे, यहाँ पे इसको छोड़ देता है माउथ के नज़दीक, है ना। तो इसकी वजह से एक लैंड फॉर्म यहाँ पे क्रिएट होता है, जिस लैंड फॉर्म को हम कहते हैं डेल्टा, है ना। So this is a difference between what is an estuary and what is a delta. And remember, जो हमारे वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स है they form estuary and east flowing rivers जो है दे फॉर्म डेल्टा, है ना। This is a basic difference between east and west flowing rivers. तो सबसे पहले हम वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स में जो सबसे पहला नाम है वो है रिवर नर्मदा का। अब नर्मदा को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है। सबसे पहली बात अगर आप देखेंगे तो नर्मदा के बारे में बेसिक पॉइंट ये है कि it is the largest among west flowing rivers. जो हमारे वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं उनमें से सबसे लार्जेस्ट जो है वो हमारा नर्मदा ही है। 1312 किलोमीटर जो है इसकी लेंथ है। एनसीईआरटी क्लियर, क्लियरली जो है इसकी, अ, यहाँ पे डिस्टेंस मेंशन किया है उसने, 1312 किलोमीटर यहाँ पे नर्मदा लॉन्ग है। इसके बाद पॉइंट नंबर 2, यहाँ पे ऑरिजिन है इसका, जिसे हम कहते हैं अमरकंटक प्लेट्यू, है ना। तो अमरकंटक प्लेट्यू जो मध्य प्रदेश से यहाँ पे, अ, जो लोकेटेड है मध्य प्रदेश में, तो यहाँ से निकलता है हमारा नर्मदा। अब इससे बेहतर है कि आप यहाँ पे डायग्राम पे ही देखो, सी यहाँ पे देखो, यस, यहाँ पे जो मैप है अगर आप देखेंगे तो मैप के अंदर जो यहाँ पे रेड से मैं मार्क कर रहा हूँ, this is river Narmada. Madhya Pradesh के अंदर यहाँ पे आपको दिखेगा अमरकंटक प्लेट्यू, इसी से निकलता है रिवर नर्मदा। इसके बाद जो विंध्याज आपको मिलेंगे नॉर्थ में और सतपुरा आपको दिखेगा साउथ में, इन दोनों के बीच में यहाँ पे निकलता है क्या, नर्मदा रिवर, है ना। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, अगर आप देखेंगे जब दो माउंटेन्स को अगर आप देखेंगे, ये फॉर एग्जांपल विंध्या साउथ, ये यहाँ पे है सतपुरा, इन दोनों के बीच में ये जो रीजन आपको दिखेगा ये डीप रीजन, इसी को हम रिफ्ट वैली कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? रिफ्ट वैली का कहते हैं। तो इसका मतलब ये है कि जो नर्मदा रिवर है यही वो वेस्ट फ्लोइंग रिवर है जो फ्लो होता है थ्रू द रिफ्ट वैली, है ना। ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सा रिवर है जो रिफ्ट वैली के थ्रू पास होता है, that is the river Narmada, है ना, that flows between Vindhyas and the Satpura. इतना यहाँ पे बेसिक याद रखो। तो अमरकंटक प्लेटू से आता है, उसके बाद यहाँ से ये पास होता है, है ना, between Vindhyas in the north and Satpura in the south, है ना। अब यहाँ पे इस मैप के अंदर आप देखो तो जो डायग्राम है ये यहाँ पे कंप्लीट फ्लो दिखाता है नर्मदा का। तो यहाँ से आपको पता ही है कि अमरकंटक प्लेट्यू इन मध्य प्रदेश से निकलता है नर्मदा, और ये जो आप रेड लाइन देख रहे हैं this is the flow of Narmada, है ना, एंड this is, uh, यहाँ पे ये है अराबियन सी।
अब यहाँ पे नर्मदा यहाँ से ऑरिजिनेट होता है, अगर आप यहाँ पे खड़ा हो जाएँगे तो ये जो साइड होगा आपका this will be your right side, और ये जो साइड होगा this will be your left side. इसका मतलब क्लियरली ये है कि जो जो यहाँ पे ट्रिब्यूटरीज यहाँ से ज्वाइन हो जाएगी या हमारी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज होंगी, और जो जो ट्रिब्यूटरीज यहाँ से आएगी तो they will be left bank tributaries. तो इसीलिए अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज है that is Hiran, that is Kolar, that is Barna and that is Orsang. So Hiran, Kolar, Barna and Orsang, these are the important right bank tributaries of river Narmada. While as Banjar, Tawa, these are the important left bank tributaries of river Narmada. अब नर्मदा के बारे में इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये भी है कि जब ये फ्लो करती है ना, जब ये फ्लो करती हैं बिटवीन, यहाँ पे देखो, जब ये फ्लो करता है between Vindhya in the north and Satpura in the south, तो यहाँ पे जबलपुर के अंदर ये एक वाटरफॉल बनाता है जिसे हम कहते हैं धुआंधार वाटरफॉल या दानदार वाटरफॉल, है ना। तो ये वाटरफॉल क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि अगर आप क्लास अलेवेंथ की एनसीईआरटी उठाएँगे और वहां पे आप चैप्टर निकालेंगे ड्रेनेज सिस्टम वाला चैप्टर, तो एनसीईआरटी ने इस पॉइंट को क्लियरली वहां पे मेंशन किया है। इसलिए आपको याद रखना है कि जो धुआंधार वाटरफॉल है जो हमको जबलपुर के अंदर मिलता है वो यहाँ पे रिवर नर्मदा ही बनाता है। इसके बाद क्या होता है, ये नर्मदा आगे जाता है in Gujarat, a place that is called Bharuch. इसी भरूच के साउथ में ये ड्रेन होता है किसमें, अरेबियन सी में। तो यहाँ पे मैं आपको क्लियरली दिखा सकता हूँ मैप पे, देखो तो यहाँ से निकला नर्मदा, ये फ्लो किया, फ्लो किया, फ्लो किया, पहले ही आया मध्य प्रदेश से, है ना, उसके बाद गया गुजरात, गुजरात में एक जगह है भरूच, भरूच के साउथ में ड्रेन हुआ अरेबियन सी में, है ना। अब इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्या है कि एक तो ये फ्लो करता है बिटवीन विंध्याज एंड सतपुरा, यानी कि ये it flows through the rift valley, है ना, इस रिफ्ट वैली के थ्रू ये फ्लो करता है, एक पॉइंट ये है। दूसरा आपने यहाँ पे रा-, ना, नाम रखा है यार ट्रिब्यूटरीज का, हिरन, कोलार, बरना और सैंग, है ना, बंजर, इसी तरीके से तावा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद तीसरा पॉइंट जो आपको नर्मदा के बारे में याद रखना है वो ये है कि ये सबसे लार्जेस्ट जो है वेस्ट फ्लोइंग रिवर है इंडिया का। इसके बाद एक और पॉइंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है नर्मदा के बारे में कि इस रिवर पे एक वाटरफॉल बनता है जबलपुर के नज़दीक जिसे हम कहते हैं धुआंधार वाटरफॉल, है ना, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। उसके बाद एक और चीज़ यहाँ पे याद रखो कि इस रिवर पे कुछ यहाँ पे प्रोजेक्ट्स भी हैं, कुछ Dams भी आपको यहाँ पे दिखेंगे, जिसमें सबसे पहला नाम है सरदार सरोवर डैम का, क्योंकि एनसीईआरटी ने इस डैम को यहाँ पे मेंशन किया है, इस प्रोजेक्ट को। इसलिए सरदार सरोवर डैम जो है या Sardar Sarovar project, this is located on river Narmada. Point number two, जो इंदिरा सागर डैम है, this is also located on Narmada. And point number three, Maheshwar and Omkareshwar. यहाँ पे अगर आप देखेंगे दो जो छोटे छोटे यहाँ पे लिखे हैं, आ, ओमकारेश्वर एंड महेश्वर, तो ये दो Dams भी यहाँ पे रिवर नर्मदा पे ही आपको दिखेगा, है ना।
So long story short, Narmada is the largest among west flowing rivers. इसका ऑरिजिन जो है अमरकंटक प्लेट्यू है। ये फ्लो होता है रिफ्ट वैली के through between Vindhyas and Satpura. उसके बाद जबलपुर के नज़दीक ये दानदार वाटरफॉल या दानदार वाटरफॉल बनाता है। उसके बाद यहाँ पे फाइनली ये अरबियन सी में मिल जाता है नियर साउथ ऑफ भरूच, है ना। इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी कौन कौन सी हैं? हिरन, कोलार, बरना और सैंग, ये हो गई राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज। और उसके बाद Banjar, Tawa, these are the two important left bank tributaries of river Narmada. इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट Dams यहाँ पे हैं, जैसे सरदार सरोवर, इंदिरा सागर, है ना, महेश्वर, ओमकारेश्वर, है ना। ये जो Dams हैं ये आपको यहाँ पे दिखेंगे नर्मदा के ऊपर। सो, इसके बाद जो दूसरा इंपॉर्टेंट यहाँ पे रिवर है वेस्ट फ्लोइंग रिवर, उसे हम कहते हैं तापी। इसको जो है ताप्ती भी कहते हैं, है ना। अब जो तापी है इसका पॉइंट ये है कि ये पहले ही इसको कहते हैं ट्विन और हैंडमेड ऑफ नर्मदा भी इसको कहा जाता है। अब अगर तुम देखेंगे इस तापी को तो यहाँ पे मध्य प्रदेश के अंदर आपको एक डिस्ट्रिक्ट मिलेगा जिसे हम कहते हैं बैतूल डिस्ट्रिक्ट। और बैतूल डिस्ट्रिक्ट में एक जगह है जिसे हम कहते हैं मुल्ताई, वहाँ से ही निकलता है। उसके बाद ये आता है महाराष्ट्र, उसके बाद गुजरात एंड फाइनली ये ड्रेन होता है गल्फ ऑफ खंबत में। इसके बाद यहाँ पे अगर आप पहले ही देखेंगे तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स एंड Dams भी आपको मिलेंगे, जैसे उकाई प्रोजेक्ट जिसको हम बल्लभ सागर प्रोजेक्ट भी कहते हैं, Tawa river valley project and Kakrapar dam. ये जो तीन इंपॉर्टेंट हैं ये प्रोजेक्ट्स एंड Dams ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस रिवर पे, तापी रिवर पे। जैसे सरदार सरोवर था कहाँ पे, नर्मदा पे। इसी तरीके से यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो उकाई प्रोजेक्ट जो है इसको बाला बल्लभ सागर प्रोजेक्ट भी कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये तापी के ऊपर ही आपको मिलेगा। तावा रिवर वैली प्रोजेक्ट ये भी आपको तापी के अंदर ही मिलेगा। एंड काकरापुर डैम जो है वो भी लोकेटेड है इसी रिवर पे। इसके साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज आप याद रखो एंड डायरेक्टली आपसे पूछेगा Suki, Amravati, Purna and Muna, these are the important tributaries of each river. नीचे चार ऑप्शंस देगा, आपको टिक करना होगा एक रिवर को, है ना, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मैप पे मैं आपको क्लियरली दिखा सकता हूँ। ये है यहाँ पे तापी का मैप, है ना। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यह है मध्य प्रदेश, यहाँ पे भी लिखा है, है ना। तो यहाँ से ये बैतूल डिस्ट्रिक्ट से आता है, उसके बाद ये आगे जाता है। जो ये आगे जाता है तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक ये डैम मिलेगा जिसे हम कहते हैं हथनूर डैम, है ना। उसके बाद ये आगे जाता है, आगे जाता है, यहाँ पे आपको मिलेगा एक डैम जिसे हम कहते हैं उकाई डैम, क्योंकि इसको एक और नाम भी दिया जाता है बल्लभ सागर प्रोजेक्ट भी इसको कहते हैं। और फाइनली ये जाता है किसमें, अरबियन सी में, गल्फ ऑफ खंबत पे, है ना। इतना यहाँ पे तापी के बारे में आपको याद रखना है। तो सिंपल है, कुछ इसमें है ही नहीं टफ।
इसके बाद जो तीसरा इंपॉर्टेंट यहाँ पे वेस्ट फ्लोइंग रिवर है तो उसका नाम है लूनी, है ना। So you know the Aravalli mountains, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये अरावली माउंटेन्स हैं, इसी अरावली माउंटेन से ऑरिजिनेट होता है कौन, लूनी रिवर, है ना, पहली बात। दूसरी बात यह है कि it is the largest river system of Rajasthan, ये राजस्थान का सबसे बड़ा रिवर सिस्टम है। तीसरी बात यह है कि ये एक, अ, साल्ट रिवर है और इसके साथ साथ एक और इम्पोर्टेंट है कि यहाँ पे एक एफिमेरल सिस्टम है, है ना, with ephemeral system. Ephemeral river का मतलब क्या है, हमने आपको पहले ही बताया कि रिवर्स दो टाइप्स के होते हैं, perennial and ephemeral. Perennial rivers ऐसे रिवर्स होते हैं जो ड्रेन करते हैं थ्रू आउट द ईयर, और एफिमेरल रिवर्स ऐसे रिवर्स होते हैं जो खाली यहाँ पे, अ, जब रेनफॉल ज़्यादा होता है, हैवी रेनफॉल में ही यहाँ पे ड्रेन होते हैं, है ना, यानी कि चलते हैं। ये बात आपको पता होना चाहिए। इसके बाद next in the line is river Mahi, है ना। तो यहाँ पे माही क्यों इंपॉर्टेंट है, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो नेक्स्ट इज रिवर माही। अब माही क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि विंध्यान हिल्स मध्य प्रदेश से ये निकलता है, उसके बाद ये नॉर्थ जाता है राजस्थान के अंदर। राजस्थान के अंदर आपको एक जगह मिलेगा जिसे हम कहते हैं वगाड रीजन। वगाड रीजन पे जो ही ये पहुंचता है, इसके बाद ये यू टर्न लेता है। यू टर्न लेने के बाद, यू टर्न लेने के बाद ये फिर से गुजरात में दाखिल होता है और गुजरात के बाद ये गल्फ ऑफ खंबत के थ्रू ये पास होता है किसमें, अरेबियन सी में। This is the complete flow of Mahi. और अगर आपको यहाँ पे, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो गुजरात के अंदर एक और यहाँ पे रिवर मिलेगा आपको जिसे हम कहते हैं साबरमती। और अगर आप एनसीईआरटी उठाएंगे तो एनसीईआरटी में यहाँ पे क्लियरली लिखा है कि Sabarmati and Mahi they are the famous two famous rivers of Gujarat, है ना। इसलिए यहाँ पे आपको याद रखना है कि माही एंड साबरमती को, ये भी वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स यहाँ पे है। अब माही क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे आपको एक हाइड्रो पावर स्टेशन दिखेगा जिसे हम कहते हैं माही बजाज सागर डैम। तो माही बजाज सागर डैम जो है ये रिवर माही पे है। और एक और है कदाना डैम, ये भी आपको माही रिवर पे ही दिखेगा। ये पॉइंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट याद रखो। इसके साथ साथ यहाँ पे कुछ और वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स है जिसमें यहाँ पे नाम आता है साबरमती का, है ना। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो साबरमती हो गया, है ना, माही हो गया, लूनी हो गया, नर्मदा हो गया, तापी हो गया, है ना। ये अभी तक के वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स हो गए। अब एनसीईआरटी अगर आप फिर से देखेंगे तो एनसीईआरटी के अंदर कुछ और वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स जो छोटे-छोटे small, smaller rivers that are flowing towards the west, उनकी वहां पे जिक्र की गई है। और सबसे पहला नाम जो है वो यहाँ पे दिया है मंदोवी का। अब मंदोवी क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये गोवा का इंपॉर्टेंट रिवर है। देखो गोवा के अंदर आपको दो इंपॉर्टेंट रिवर दिखेंगे, एक है मंदोवी और दूसरा जो है उसे हम कहते हैं जुआरी या जुआरी, है ना। अब मंदोवी क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मंदोवी यहाँ पे इसको हम कहते हैं लाइफ लाइन ऑफ गोवा। क्या कहते हैं, लाइफ लाइन ऑफ गोवा। दूसरा यहाँ पे जुआरी है, it is the largest river of Goa, है ना। और अगर आप गोवा के अंदर देखेंगे तो गोवा के अंदर इसको कहते हैं क्या, इसको अगनाशानी भी वहां पे कहते हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो गोवा के नीचे आपको मिलेगा कर्नाटका। कर्नाटका के अंदर आपको एक रिवर मिलेगा जिसे हम कहते हैं शरावती रिवर।
अब शरावती जो है यहाँ पे शिमोगा डिस्ट्रिक्ट से निकलता है कर्नाटका की। उसके बाद यहाँ पे इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसी पे आपको फेमस जॉग फॉल दिखेगा, जिसे हम जरसोपा फॉल भी कहते हैं, है ना। तो एक छोटे से डब्बे में एनसीईआरटी में आपको ये पॉइंट दिखेगा, है ना। इसलिए उन छोटे छोटे डब्बों को आप देखिए, छोटे छोटे टेबल्स दे, दे रखे होते हैं एनसीईआरटी में, उन्हीं से बाद में क्वेश्चन यहाँ पे निकलते हैं। इसलिए अगर आप या, याद यहाँ पे रखेंगे कि जो जॉग फॉल है या जिसे हम जरसोपा फॉल भी कहते हैं, that is found on the Sharavati river and Sharavati is an important west flowing river of Karnataka. इसके बाद हम फाइनली अगर आप देखेंगे तो फाइनली जो यहाँ पे नाम है डैट इज केरला। अब केरला क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहाँ पे तीन इंपॉर्टेंट रिवर्स आपको दिखेंगे और सबसे पहला नाम जो है डैट इज भारत पूजा। अब भारत पूजा को अगर आप देखेंगे तो अन्नामलाई हिल से निकलता है। अब भारत पूजा क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि it is the longest river of Kerala. Point number two, it is also called Ponnani. Directly आपसे क्वेश्चन पूछेगा, एनसीईआरटी में भी ये मेंशन है इसलिए मैं बोल रहा हूँ। डायरेक्टली आपसे पूछेगा कि किस रिवर को हम पोननी कहते हैं। नीचे चार ऑप्शंस देगा, शरावती, भारत पूजा, मंदोवी, जुआरी, है ना। आपको यहाँ पे टिक करना होगा। तो भारत पूजा को ही हम पोननी कहते हैं, इतना यहाँ पे याद रखो। अनदर रिवर जो आपको केरला में दिखेगा डैट इज पेरियार। अब पेरियार क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि it is the second largest river of Kerala, है ना। ये दूसरा लार्जेस्ट रिवर है जो भारत पूजा के बाद है, वो पेरियार ही है। पॉइंट नंबर थ्री, यहाँ पे एक और रिवर आपको दिखेगा जिसे हम कहते हैं पेम्बा। क्या कहते हैं? Pamba. This is an important and another river of Kerala, है ना, that is worth mentioning here, that is Pamba. अब पेम्बा क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यही वो रिवर है, यही वो रिवर है जो यहाँ पे फॉल होता है एक लेक में, जिसे हम कहते हैं वेम्बनाड लेक। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको तीन पॉइंट्स क्लियर हुए। वन, पेम्बा रिवर जो है this is an important west flowing river, कहाँ का है? दूसरा पॉइंट केरला का है। तीसरा पॉइंट ये है कि यही वो रिवर है जो फॉल होता है वेम्बनाड लेक में, है ना। और बिफोर I leave, है ना, यहाँ पे मैं एक करंट अफेयर का पॉइंट यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा। वो क्या है? वो है वर्ल्ड ओशंस डे, है ना। तो जो वर्ल्ड ओशन डे है that is celebrated every year on eighth June. आठ जून को मनाया जाता है वर्ल्ड ओशन डे, है ना। और 2021 की थीम क्या थी, ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि 2021 की थीम क्या थी वर्ल्ड ओशन डे की, जो हर साल एट जून को मनाया जाता है। और यहाँ पे आपके लिए मैं एक होमवर्क भी छोड़, छोड़ना चाहूँगा, वो ये है कि आप घर में sustainable development goal India index, है ना, ये एक इंडेक्स है, एक रिपोर्ट है जिसको रिलीज करता है नीति आयोग, इसके बारे में आप पढ़िए क्योंकि ये रिपोर्ट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये रिपोर्ट आपको क्या बताता है, जो हमारे पास 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं जो हमने एजेंडा 2030 सेट किया है, तो यहाँ पे इसके बारे में दिखाता है कि कौन सी स्टेट क्या परफॉर्मेंस दिखाती है। यहाँ पे बहुत सारी कैटेगरीज होती हैं, बहुत सारे कैटेगरीज में स्टेट्स को डाला जाता है, जैसे परफॉर्मर हो गया, जैसे फ्रंट रनर हो गया, है ना। लेकिन अभी तक मैं आपको थोड़ा बहुत इसके हाईलाइट्स बताऊँ, जो मोटे मोटे हाईलाइट्स हैं वो ये हैं कि यहाँ पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में हमारी एक स्टेट है जिसे हम कहते हैं केरला, इसने यहाँ पे टॉप किया है ना। तो इसका जो स्कोर है 75 है और जो वर्स्ट परफॉर्मिंग स्टेट है that is the state of Bihar, इतना आपको यहाँ पे याद रखना है। एंड मुझे आप बताओगे कमेंट बॉक्स में कि जम्मू कश्मीर को ग्रेजुएट किया गया कैटेगरी में, किस कैटेगरी में आप जो जम्मू कश्मीर यहाँ पे उसको ग्रेजुएट किया गया, किस कैटेगरी में, और आप मुझे उस कैटेगरी का बाद में स्कोर भी बताएँगे कि कहाँ से कहाँ तक वो कैटेगरी यहाँ पे आती है, है ना। तो तीन यहाँ पे चीज़ें याद रखो। वन, आप मुझे बताएँगे कि वर्ल्ड ओशन डे 2021 की थीम क्या रही। पॉइंट नंबर टू, आप मुझे बताएँगे कि यहाँ पे जो आप पढ़ के कर, आप पढ़िएगा sustainable development goal India index that is released by NITI Aayog, और मुझे आप बताएँगे कि जम्मू कश्मीर जो है ये किस कैटेगरी में ग्रेजुएट किया गया और जो कैटेगरी है उसका जो रेंज है वो क्या, वो कितना स्कोर पॉइंट्स का होना चाहिए, है ना, ये मुझे आप बताइए। और यहाँ पे एक और पॉइंट मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा कि हमारा एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 14 है ना, ये डील करता है लाइफ बिलो वाटर, है ना, it deals with life below water, यानी कि जो हमारे ओशंस हैं इनको हम कैसे कंजर्व करें, इनको हम सस्टेनेबली कैसे यूज़ करें, हम अपने ओशंस को, सीज को, मैराइन रिसोर्सेज को, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 14 ही उसके साथ डील करता है। एक और गोल है, इसको यहाँ पे कंफ्यूज नहीं करना है किसके साथ, इसको यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं करना है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 4 के साथ। क्यों नहीं करना है कंफ्यूज? क्योंकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 14 जो है वो डील करता है life below water, but sustainable development goal 4 जो है ना, तो ये डील करता है with clean water and sanitation. किसके साथ? क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन के साथ। So goal number 14 is life below water, that deals with oceans primarily, and यहाँ पे जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 4 है that deals with clean water and sanitation. With this we end today's lecture. हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, अपने नेक्स्ट लेक्चर में। और अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो आप हमारे लेक्चर्स को जितना हो सके उतना आप शेयर कीजिए। और अगर आपने अभी तक IJ-Academy को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि जो भी वीडियोस हम अपलोड करने वाले हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, जहां पे हम ईस्ट फ्लोइंग रिवर्स को डिस्कस करेंगे, Mahanadi, Godavari, Krishna and Kaveri. Till then, stay home, stay safe and God bless you all.